नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के एक और नई वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और नए स्कॉलरशिप को लेकर के। तो देखिए, ये स्कॉलरशिप जो है हीरो के तरफ से जो है आप लोगों को प्रोवाइड कराया जा रहा है। इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या-क्या रहेगी, डेट कब तक के है लास्ट अप्लाई करने का, और कितना स्कॉलरशिप का अमाउंट आपको मिलने वाला है, किन-किन स्टूडेंट्स को मिलेगा, ये सारी जानकारी आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक ज़रूर देखिएगा, एक एक बात जो बताई जाए उसे सुनिएगा और समझिएगा। अगर ना समझ में आए तो नीचे कमेंट करके पूछ लीजिएगा। साथ ही उधर NSP scholarship भी जो है इनेबल कर दिया गया है, यानी कि National scholarship portal पे जो है आप लोग का पहले तो OTR Registration हो रहा है फ्रेश एप्लीकेंट के लिए, और जिनका पहले से ही अप्लाई हो रखा है उनका रिन्यूअल का जो है ऑप्शन आ रखा है, तो आप लोग अपना रिन्यूअल कर लीजिएगा। इसका इन्फो इससे प्रीवियस की वीडियो में मिल रखा है, तो आप लोग वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो जो है एक नए फ्रेश एप्लीकेशन के लिए है और आपको मैं पहले ही बता देना चाहता हूँ, अगर आपने अपना एडमिशन जो है इस वर्ष लिया है यानी 2024 में लिया है तो ही आपको ये स्कॉलरशिप प्रोवाइड कराया जाएगा। बीच सेशन के स्टूडेंट एलिजिबल नहीं होंगे। बाकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए, बडी फॉर स्टडी के जो है वेबसाइट पे जब आप जाइएगा तो ये जो आपका स्कॉलरशिप जो चलाया जा रहा है इसे हम ओपन करके आपको जो है और भी इन्फो बताते हैं। ये जो है Raman kant munjal की तरफ, मुंजाल की तरफ से जो है ये चलाया जा रहा है for student pursuing finance related UG course. Finance related जो भी यूजी कोर्स कर रहे हैं उनको ही मिलेगा, ये भी यहाँ पे कहा गया है। स्कॉलरशिप अवार्ड जो है कितना से कितना है, तो देखिए from forty thousand to five lakh fifty thousand per year ये आपको मिल सकता है। आपका जितना साल का कोर्स होगा उतने साल तक आपको ये स्कॉलरशिप दिया जाएगा। ठीक है, ये 2024 से 25 के लिए एप्लीकेशन जो है इसका स्टार्ट हो गया है। बाकी जो है यहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन भी आपको जो है दिया गया है। अबाउट दिस प्रोग्राम अगर हम बात करें तो जो भी स्टूडेंट इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो हीरो फिनकॉर्प के तरफ से जो है ये, आ, आपको जो है फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड कराया जा रहा है आपको आगे पढ़ने के लिए। ये पैसा रिटर्न नहीं करना होगा क्योंकि ये एक स्कॉलरशिप अमाउंट है। Student currently studying in first year of B B A, B F I A, B com, H E और उसके बाद bachelors of management study B M S, integrated programme in management I P M, B A economics, bachelors in business studies B B S, bachelors of banking and insurance B B I, bachelors of accounting and finance यानी कि बी कॉम अगर अकाउंट्स एंड फाइनेंस से कर रहे हैं बी ए एफ, या फिर बी एस सी स्टैटिक्स और any other finance related degree course stand a chance to receive financial assistant of up to 5,50,000 पर ईयर, और ये जो है फॉर थ्री इयर्स के लिए जो आपको मिलेगा, कंप्लीट देयर एजुकेशन, पूरा एजुकेशन कंप्लीट करने के लिए। इसमें अब जो है ये चीज़ें तो आपको जो है बता दी गई हैं। हम थोड़ी सी एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं। तो एलिजिबिलिटी में आपको पता है फाइनेंस के जो कोर्स कर रहे हैं उनको ही मिलेगा। यहाँ पे बताया कि applicant must have secured at least eighty percent marks in class tenth and twelfth. यहाँ पे ये कह दिया गया अगर आपका टेंथ में एटी परसेंट आया होगा, ट्वेल्थ में एटी परसेंट आया होगा, तभी ये स्कॉलरशिप आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। The annual family income of the applicant should be less than four lakh. चार लाख से कम जो है आपका टोटल सोर्स से इनकम आपके फैमिली की होनी चाहिए। इसमें आपका इनकम सर्टिफिकेट भी मांगा जा सकता है। Open for Indian national only, nationals only, जो इंडिया के होंगे उनके लिए ही है। द चिल्ड्रन ऑफ एम्प्लॉय, जो यहाँ पे contract employ of Hero FinCorp, उसके बाद Raman Kant Munjal foundation and buddy for study are not eligible to apply. इनमें अगर आपके गार्जियन जॉब कर रहे होंगे तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। बेनिफिट्स में जो पहले हमने आपको बताया वही है। The exact scholarship amount will depend upon the accepted college fees. जो आपका कॉलेज फीस लगा है उसी के बेसिस पे आपका जो है स्कॉलरशिप अमाउंट बनाया जाएगा। अगर आपका ट्यूशन फीस टोटल दो लाख तीस हज़ार है, तीन लाख है, तो आपका मैक्सिमम जो है तीन लाख तक का जो स्कॉलरशिप आपको मिल सकता है। बाकी आपके मेरिट के बेसिस पे भी स्कॉलरशिप बनाया जाएगा। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको हमने बता दिया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड तक आपको जो अमाउंट मिलेगा, आप जितना आपका कॉलेज का फीस होगा उस उ, उ, या तो पूरा का पूरा कॉलेज फीस, ट्यूशन फीस जो है आपका वो मिल जाए, या फिर उसका फिफ्टी परसेंट आपको मिल जाए या सेवेंटी फाइव परसेंट मिल जाए। ये तो आपका फॉर्म अप्लाई करने के बाद ही जो पता चल पाएगा। डॉक्यूमेंट में क्या क्या लगेगा? Marksheet of class tenth and twelfth, Aadhaar card of the applicant, PAN card and Aadhaar card of the parents, ये आपके पेरेंट्स का लग रहा है, पेरेंट्स का भी लगेगा। इनकम प्रूफ, आईटीआर लग सकता है, या इनकम सर्टिफिकेट आपका लगेगा, या आपके फैमिली का जो है जो भी पापा होंगे, हेड होंगे जो, उनका सैलरी स्लिप लगेगा। Bank account statement of applicant parents, जो आपके पेरेंट्स होंगे उनका बैंक अकाउंट का जो है स्टेटमेंट लगेगा। करंट ईयर एडमिशन प्रूफ, आपने इस वर्ष एडमिशन लिया उसका एडमिशन प्रूफ देना होगा। कॉलेज फीस रिसिप्ट आपको देना होगा, या demand receipt issued by the college, यानी कि कॉलेज आपसे जो फीस चार्ज किए होंगे वो आपको लगाना रहेगा डॉक्यूमेंट। एफिडेविट आपको लगाना पड़ सकता है यहाँ पे, stating that all the documents provided by the applicants are true to their acknowledge, यानी कि आपको एक एफिडेविट कोर्ट से बनवाना होगा, उस पर ये लिखा रहेगा कि हमारे द्वारा, यानी कि जो भी स्टूडेंट रहेगा, लाइक मेरा नाम अगर प्रशांत है तो प्रशांत के द्वारा, प्रशांत कुमार के द्वारा जो भी दी गई जितनी भी कागजात है वो आ, सही पाई जाती है और सही है हमारे संज्ञान से, तो वो एफिडेविट के ऊपर लिखा रहेगा। वो आपके जो वकील होंगे वो बाकी इन्फो बता देंगे, और पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगेगा। The applicant Applicant will be required to upload all the self attested document. Self attested कहने का मतलब है कि फोटोकॉपी जो भी आप डॉक्यूमेंट का कराइएगा उसके नीचे आपका सिग्नेचर और डेट होना चाहिए, यानी आप अपना सिग्नेचर करेंगे और उसके नीचे जिस डेट को आप अपलोड कर रहे हैं डॉक्यूमेंट उस दिन का जो डेट आपको डाल देना होगा। ये होता है सेल्फ अटेस्टेड, आपके द्वारा जो है अटेस्ट किया गया। अब ये आप अप्लाई कैसे करेंगे, तो आपको जो है click to apply now button जो नीचे दिया गया है, लॉगिन करना रहेगा एप्लीकेशन। उसके बाद जो है आपका पूरा जो डिटेल्स है वो आपको कर भरना रहेगा। स्टार्ट एप्लीकेशन बटन पर जाइएगा, रीडायरेक्ट हो जाएगा Raman kant munjal scholarship 2024 से 25 के लिए। स्टार्ट एप्लीकेशन पे जाइएगा, फिलअप करिएगा अपना details, upload relevant document, accept the terms and condition वो करके और आप अप्लाई नाउ कर लीजिएगा। जो भी एप्लीकेशन प्रोसेस में जो भी आपसे डिटेल्स मांगे जाए वो डिटेल्स फिल कर दीजिएगा। ये फिल करने के बाद जो है आगे आपका मैसेज आ जाएगा, सारा इन्फो आपको मैसेज के थ्रू एज वेल एज आपको ईमेल के थ्रू जो है प्रोवाइड करवाया जाएगा। इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको इससे जुड़े हुए कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी जो सवाल पूछे जा रहे हैं, what is the selection process of Ramakant Munjal scholarship, Raman Kant, sorry Raman Kant है, uh, मुंजाल स्कॉलरशिप 2024 से 25। The scholarship process of Raman Kant Munjal scholarship 2024 to 25 is a multi-stage process where the student are selected based on their academic merit, यहाँ पे बताया गया, and financial background. जिनका फाइनेंशियल बैकग्राउंड ज़्यादा वीक होता है उनको ही दिया जाता है। और जो डिटेल्स आपको बताया गया है शॉर्ट लिस्ट किसके बेसिस पे किया जाता है वो यहाँ पे नीचे बताया गया है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, टेलीफोनिक इंटरव्यू होगा, आपसे कुछ सवाल पूछे जाएंगे, आपको जो स्कॉलरशिप मिलेगा आप उसका सही यूटिलाइज़ कहाँ कहाँ करेंगे। अगर आप उस इंटरव्यू में गलत कुछ बोलते हैं तो फिर आपका स्कॉलरशिप का प्रोसेस आगे नहीं होगा। इंटरव्यू, इंटरव्यू भी हो सकता है सेलेक्टेड कैंडिडेट का, और leadership team of the Hero FinCorp जो है वो करेंगे आपका इंटरव्यू। और final selection of the scholar post approval from the scholarship provider, यानी कि बाद में आपका जो स्कॉलरशिप आपको प्रोवाइड कर दिया। बाकी इन्फो आप नीचे जो देख के पढ़ सकते हैं। अगर आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके पूछ लीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, हम फिर आप सभी से मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन ज़रूर करिएगा। तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।